नमस्कार, आप सभी का बेहद स्वागत करता हूँ आज की इस वीडियो में। आज की इस वीडियो में आपको क्लियर बोल दूँ, ये वीडियो आपको पूरी देखना है और एक ना एक प्रश्न फिक्स है। अगर अलंकार आ रहा है परीक्षा में, मान के चलिए अलंकार नहीं आया अथवा में कुछ और भी आ सकता है, ठीक है ना, तो या तो अलंकार या रस या जो भी इनमें से कुछ ना कुछ चीज़ें आएंगी। तो फिक्स मैं आपसे बता देता हूँ, अलंकार आपसे कुछ ज़्यादा नहीं पढ़ना है, मैं जो बता रहा हूँ बस इतना पढ़ लेना है, केवल और केवल पाँच अलंकार पढ़ने हैं। और मेरी इस वीडियो की खासियत ये है कि मैं इसमें जो भी उदाहरण बताऊंगा, यानी कि जो भी एग्जाम्पल आपसे बताऊंगा, वो सारे के सारे इजी है, सारे के सारे सरल है। क्योंकि मैं ऐसा नहीं कर रहा हूँ कि गाइड में से इधर देखा और इधर के इधर ही आपसे को छाप के बता दिया, समझा दिया, बस रटवा दिया। मैंने जो उदाहरण आप सभी को इस वीडियो में बताए हैं, जो आगे बताने जा रहा हूँ, जो आप सभी देखने वाले हो, वो सारे के सारे इतने सरल है कि आप सभी को पल भर में याद हो जाएंगे। तो आप सभी को क्या करना है, वीडियो को फुल वॉच करना है और हो सके तो एक लाइक करना है, शेयर करना है अपने सारे मित्रों के साथ। और चैनल पर अगर आप सभी नए आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर ले, ताकि हमारी जो भी वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन आप सभी को मिल जाए, ठीक है। तो चलिए पढ़ते हैं। सबसे पहले अलंकार की परिभाषा पढ़ते हैं। अब देखिए भाई, एग्जाम में ऐसे भी आ सकता है अलंकार से आप क्या समझते हो, ठीक है, और फिर दे सकता है कोई भी अलंकार का नाम कि एक्स वाई जेड अलंकार को उदाहरण सहित स्पष्ट कीजिए। इस प्रकार से मान के चलो दो तीन नंबर में प्रश्न आ गया तो फिर क्या करोगे, तो इसलिए अलंकार को समझना भी जरूरी है। तो देखिए, काव्य की शोभा बढ़ाने वाले साधनों को अलंकार कहते हैं। जो भी काव्य है, है ना, उसकी जो शोभा बढ़ाते हैं, शोभा यानी कि उसकी इज्जत मान लो, उसकी उसमें जो भी खासियत पैदा कर दे मतलब, ठीक है, वही क्या है, अलंकार है। तो अलंकार का शाब्दिक अर्थ है आभूषण। अब आभूषण यानी कि गहना, तो जो भी गहना पड़ता है तो क्या होता है, वो उस चीज़ की शोभा बढ़ जाती है, यानी कि सुंदरता बढ़ जाती है। ठीक इसी प्रकार काव्य में अगर शोभा नहीं होगी तो कौन पढ़ेगा उसे, तो उसके लिए अलंकार बेहद आवश्यक है, ठीक है। तो देखिए अगला देखिए, ये तो हो गया थोड़ा बहुत बात। आ, आगे और देखिए अलंकार के बारे में, जिन गुण धर्मों के द्वारा काव्य सौंदर्य में वृद्धि होती है उसे अलंकार कहते हैं, ठीक है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने क्या कहा है कि काव्य की आत्मा अलंकार को बताया है। अब मान के लिए एग्जाम आया है और बताया कि भैया रामचंद्र शुक्ल ने किसको काव्य की आत्मा कहा गया है, रस आ जाएगा, अलंकार आ जाएगा, छंद आ जाएगा, कोई नहीं आ जाएगा। तो फिर क्या लगाना है आप सभी को, आप सभी को लगाना है अलंकार, ठीक है, ठीक है। तो ये तो हो गया अलंकार के बारे में। अब देखिए अलंकार के भेद कितने होते हैं, प्रकार कितने होते हैं, तो तीन प्रकार होते हैं। एग्जाम में अगर ऑब्जेक्टिव बनकर आ जाए कि अलंकार कितने प्रकार के होते हैं, तो आपसे को टिक करना तीन पर, ठीक है। एक तो होता है शब्द अलंकार, एक होता है अर्थालंकार, एक होता है उभय अलंकार, ठीक है। तो यहाँ पर देख लीजिए, तीनों के बारे में थोड़ी सी जानकारी दे दूँ, यहाँ से एग्जैक्टली प्रश्न बन भी सकता नहीं भी बन सकता है, है ना। तो देखिए प्रश्न देखिए, जिन अलंकारों के प्रयोग से शब्द सौंदर्य में वृद्धि होती है वे शब्दालंकार कहलाते हैं। ठीक है, जिन अलंकारों के प्रयोग से किसमें वृद्धि होगी? शब्द सौंदर्य में, यानी कि शब्दों की सुंदरता में वृद्धि होगी, तो वो शब्द अलंकार कहलाएगा। जैसे कि अनुप्रास अलंकार हो गया, यमक अलंकार, श्लेष, वक्रोक्ति अलंकार, है ना, ये आपने इलेवेंथ में, टेंथ में, नाइन्थ में पढ़ा होगा, है ना, अनुप्रास वगैरह ये। उसका देखिए अगला, अगला देखिए कौन सा है, अर्थालंकार। तो जिन अलंकारों के प्रयोग से अर्थ में चमत्कार उत्पन्न हो, यानी कि अर्थ सौंदर्य में वृद्धि हो, तो वहां पर हो जाएगा अर्थालंकार। जैसे कि उपमा अलंकार हो गया, रूपक हो गया, उत्प्रेक्षा हो गया, अतिशयोक्ति हो गई, दृष्टांत, विरोधाभास, भ्रांतिमान, संदेह और विशेषोक्ति। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, जो अलंकार शब्द और अर्थ दोनों को चमत्कृत करते हैं वे उभयालंकार कहलाते हैं। जैसे कि संषष्टि हो गया और संकर आदि हो गया। ठीक है, ठीक है, तो चलिए पढ़ते संदेह अलंकार। ठीक है, संदेह अलंकार, संदेह, संदेह यानी कि शक होना, संदेह समझिए सबसे पहले, संदेह का अर्थ होता है शक होना। शक यानी कि और सिंपल करूँ तो इसको, तो मतलब कि विश्वास न होना। क्या न होना? विश्वास न होना, यानी कि बिलीव न होना कि भाई साहब ये तो हो ही नहीं सकता है, ऐसा कुछ। ठीक है, तो ये हो जाएगा संदेह। तो संदेह का अर्थ आप सबको पता होना चाहिए, मेन अर्थ क्या है? विश्वास न होना। ठीक है, तो देखिए, जहाँ रूप, रंग और गुण की समानता के कारण किसी वस्तु को देखकर यह निश्चय न हो पाना, यानी कि विश्वास न हो पाना, यानी कि यह तय न हो पाना, निश्चय न हो पाना कि यह वही वस्तु है, है ना, कि यह भाई साहब वही वस्तु है, वहाँ संदेह अलंकार होता है। फॉर एग्जाम्पल, आपकी बाइक है, ठीक है, और same to same as it is दूसरे की भी, आपके पड़ोस वाले की वैसी बाइक है, उसी कंपनी की, वो की वही है ना, लेकिन मान के चलो उसने भी जो नंबर प्लेट आपकी बाइक में वही नंबर प्लेट उसने भी लगवा लिया और सब कुछ एज it is वो का वही है, तो आप क्या करोगे कि रंग, रूप और गुण की जो समानता है उसके कारण यह निश्चय नहीं कर पाओगे कि वह आपकी ही बाइक है, क्योंकि उसमें कुछ ना कुछ तो ऐसी बात आपसे को लगेगी कि नहीं भाई साहब मेरे बाइक पे बैठता हूँ तो ऐसा फील होता है, है ना, थोड़ा बहुत तो कुछ ना कुछ अंतर होगा। तो वहाँ पर क्या है, संदेह अलंकार है। जहाँ पर निश्चय न हो कि यह वही वस्तु है तो वहाँ पर संदेह अलंकार होगा। ठीक है, इसके अंत तक जो है संशय बना रहता है, इसमें जो है अंत तक संशय बना ही रहेगा कि भाई साहब ये मेरी है कि नहीं है, है कि नहीं है, है कि नहीं है, नहीं है कि है। ठीक है, ऐसा। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल ये वाला एग्जाम्पल देखिए, क्या है एग्जाम्पल, सारी बीच नारी है, सारी बीच नारी है कि नारी बीच सारी है, सारी ही की नारी है कि नारी ही की सारी है।
यानी कि देखिए क्या बोल रहा है, यहाँ साड़ी के बीच नारी है या नारी के बीच साड़ी है, इसका निश्चय नहीं हो पाने के कारण संदेह अलंकार है। कौन सा अलंकार है? संदेह अलंकार है। ठीक है, तो संदेह हो गया। अगला देखिए सांगरूपक अलंकार। कौन सा अलंकार? सांगरूपक अलंकार। देखिए वास्तव में जो सांगरूपक अलंकार है वो रूपक अलंकार का ही एक क्या है, एक प्रकार है। रूपक अलंकार के जो प्रकार होते हैं ना उसमें एक प्रकार आता है सांगरूपक। तो सांगरूपक का आपसे को पढ़ना है ना कि रूपक, रूपक नहीं पढ़ना है अभी, ठीक है। ऐसा मत समझिए कि रूपक है, रूपक नहीं है, लेकिन सांगरूपक जो अलंकार है वो रूपक का ही एक प्रकार है, ठीक है। तो देखिए ये देखिए अब इसके बारे में पढ़ते हैं। जहाँ उपमेय के उपमेय के सभी अंगों पर उपमान के सभी अंगों का क्या हो, आरोप हो, वहाँ सांगरूपक अलंकार होता है। उपमेय के सभी अंगों पर उपमान के सभी अंगों का आरोप हो, आरोप यानी कि इल्जाम हो, यानी कि जो उपमान रहेंगे उसके जो सारे अंग है वो ये इल्जाम लगा रहे हैं, कोई भी इल्जाम किस पर, उपमेय के सारे अंगों पर, वहाँ सांगरूपक अलंकार होगा, ठीक है, सांगरूपक अलंकार होगा। उदाहरण देख लीजिए, सिंपल है, बहुत बहुत ज़्यादा ये याद करिए, इतना सा बड़े है ना, बहुत बढ़िया लाइन है कि अंबर पनघट, अंबर और पनघट में डूबो रही ताराघट उषा नागरी। अब देखिए यहाँ पर आपसे को समझना नहीं, बस रट लेना इसको, इसको रट लो, ठीक है, क्योंकि ये जो सांगरूपक अलंकार है इसमें आपसे जो एग्जाम्पल मिलेंगे ना वो थोड़े टफ लगेंगे, जो याद थोड़े कम होने चाहिए, है ना, इसलिए आप सभी को ये याद करना है, है ना। अगला देखते हैं भ्रांतिमान। भ्रांतिमान, अब देखिए भ्रांति, भ्रांति यानी कि, भ्रांति यानी कि कोई ना कोई गलत फहमी हो, क्या आपके भ्रांति है, ये केवल और केवल भ्रांति है, है ना, यानी कि उसको कुछ ना कुछ गलत लग रहा है, है ना, तो वो क्या भ्रांति है। तो वो भ्रांति, भ्रांति का अर्थ आपसे को पता होना चाहिए कि भ्रांति है क्या। भ्रांति यानी कि कोई ना कोई गलत विचार, गलत बात जो कि वास्तविकता में नहीं हो वैसे, ठीक है। जहाँ प्रस्तुत वस्तु को देखकर किसी विशेष समानता के कारण किसी दूसरी वस्तु का भ्रम हो, भ्रम हो जाए, भ्रम हो जाए, भ्रम, भ्रम हो जाए, यानी कि उसकी याद आ जाए कि भाई साहब ये वही वस्तु है, है ना, भ्रम हो जाए, वहाँ भ्रांतिमान अलंकार होता है। जैसे कि आपसे बहुत सारे पिक्चर में देखा होगा, किसी लड़के को किसी लड़की से प्यार हो गया, ठीक है, तो वहाँ पर क्या होगा कि वो जब दूसरी लड़कियों को देखेगा तो उसकी कुछ ना कुछ समानता देखेगा ना भाई, कि भाई साहब ऐसे बात करती है वो भी और ये भी ऐसे बात करती है, तो वहाँ पर क्या हो जाएगा ना, उसको भ्रम हो जाएगा, भ्रम। और मान चलो उसको हाथ लगा दिया जा करके तो फिर क्या पड़ेगा, चलो ठीक है वो तो बात ही खराब हो जाएगी। मतलब कि जहाँ पर कोई भी प्रस्तुत वस्तु है उसको आपने देखी और उसमें कुछ ना कुछ विशेष समानता आप सभी को दिखी और जिसके कारण दूसरे वस्तु का भ्रम आपके मन में पैदा हो गया, तो वहां पर क्या हो जाएगा, भ्रांतिमान अलंकार हो जाएगा, ठीक है।
भ्रांतिमान अलंकार। उदाहरण देख लीजिए आप सभी क्या है, उदाहरण देखिए, जान श्याम घनश्याम को, देखिए जान यानी कि जानना, श्याम को, श्याम घनश्याम को, देखिए जाना किसको, श्याम को, घनश्याम, घनश्याम था, घनश्याम की क्या जाना, श्याम है भाई साहब। तो जान श्याम घनश्याम को, जान श्याम घनश्याम को, है ना, घनश्याम को क्या जान लिया, श्याम जान लिया। नाच उठे वन मोर, नाच उठे वन मोर, मोर नाचने लग गए किसको, घनश्याम को, घनश्याम को श्याम मानकर, श्याम जानकर नाचने लग गए मोर। जान श्याम घनश्याम को नाच उठे वन मोर, है ना, यहाँ घनश्याम के काले यानी कि श्याम रंग देखकर, है ना, श्याम रंग में बादलों का भ्रम पैदा हो जाना भ्रांतिमान अलंकार है। ठीक है, अब देखिए घनश्याम का मतलब होता है घन, घन यानी कि बादल, श्याम यानी कि काले, तो काले बादलों को देखकर, है ना, श्याम यानी तो काला होता है, घनश्याम यानी काले बादल, तो देखिए काले बादलों को देखकर वन जो है नाच नाचने लग गए। क्यों? क्योंकि वो श्याम की जान है, वो काल, वो का, काले श्याम की जान है। तो जान श्याम घनश्याम को नाच उठे वन मोर। ठीक है, बस आपसे उदाहरण याद रखना है, ये कुछ आपसे ये नहीं बताना कि यहाँ पर क्यों है। ठीक है, अगला देखिए, अगला है विरोधाभास, ये भी इंपॉर्टेंट है, विरोधाभास अलंकार। ठीक है, तो देखिए विरोधाभास, विरोध, विरोधाभास, जहां पर क्या हो, विरोध हो, क्या हो, विरोध हो, वहां पर क्या हो, विरोधाभास। देखिए इसका संधि विच्छेद करेंगे तो क्या निकलेगा, एक तो निकलेगा विरोध धन आभास, यहाँ पर कौन सी संधि है, कमेंट में बताएंगे कौन सी संधि है, आपसे मैंने टेंथ में पढ़ा होगा, मुझे जहां तक लगता है इसमें होगी दीर्घ स्वर संधि, नहीं दीर्घ नहीं होगी या गुण होगी, आपसे बताना है कौन सी है इसमें। ठीक है, चलिए विरोध धन आभास बराबर विरोधाभास, तो जहां पर विरोध का आभास हो वहां पर विरोधाभास अलंकार होगा। देखिए जहां किसी पदार्थ, गुण, क्रिया में वास्तविक विरोध न होते हुए भी विरोध का आभास हो वहां विरोधाभास अलंकार होता है। वास्तविकता में विरोध नहीं है लेकिन फिर भी विरोध का आभास होगा तो वहां पर विरोधाभास होगा, अलंकार होगा। देखिए या अनुरागी चित्त की गति समुझे नहीं कोई, ज्यों ज्यों बूढ़े श्याम रंग त्यों त्यों उज्जवल होई। देखिए यहाँ पर श्याम यानी कि काला रंग में डूबने से उज्जवल यानी कि श्वेत होने के वर्णन है, है ना, डूबने रंग में डूबने से उज्जवल यानी कि श्वेत होने का वर्णन है, तो यहाँ विरोधाभास, विरोधाभास अलंकार है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है व्यतिकरण। व्यतिकरण, व्यतिकरण के शाब्दिक अर्थ देखिए, शाब्दिक अर्थ होता है इसका आधिक्य। क्या होता है शाब्दिक अर्थ? आधिक्य। जब किसी पद में उपमान की अपेक्षा उपमेय को अधिक बड़ा चढ़ाकर प्रस्तुत किया जाता है, कोई भी पद है उसमें उपमान की जो है अपन अपेक्षा कर दे और उपमेय को अधिक बड़ा चढ़ाकर प्रस्तुत करे तो वहां पर व्यतिकरण, वहां पर व्यतिरेक अलंकार होगा। वहां पर क्या हो जाएगा? व्यतिकरण तो जाएगा, लेकिन अलंकार कौन सा हो जाएगा? व्यतिरेक अलंकार, व्यतिरेक अलंकार। ठीक है, इसका एग्जाम्पल देख लीजिए, व्यतिरेक का देख लीजिए। जिनके यश प्रताप के आगे शशि मलिन रवि शीतल, रवि शीलत, शीतल, शीलत नहीं है भाई साहब, शीतल है, शीतल, शीतल, ऐसा शीतल है, शीतल होगा है ना, शीतल लिख दीजिए, शीतल लिख दीजिए, एक ही बात है, शीतल लागे, शीतल लागे। ठीक है, यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर उपमेय यानी कि यश और प्रताप, यश और प्रताप क्या है? ये उपमेय, उपमेय है। के समक्ष उपमान, के समक्ष उपमान यानी कि चंद्रमा और सूर्य, उपमान, उपमान क्या है? चंद्रमा और सूर्य है ना, चंद्रमा और सूर्य यानी कि रवि को भी मलिन, मलिन यानी शीतल यानी तेज रहित, तेज रहित बताया गया है, है ना। देख लीजिए, जिनके यश प्रताप के आगे, जिनके यश प्रताप के आगे, यश और प्रताप कितना बड़ी चीज है, जिनके यश प्रताप के आगे शशि मलिन रवि शीतल लागे, शशि जो है मलिन लागे, शशि क्या लागे? मलिन लागे शशि, और रवि जो है वो शीतल लागे। तो ये जो है यहाँ पर क्या है, यहाँ पर उपमेय यानी यश के आगे, यश के समक्ष उपमान यानी कि चंद्रमा और सूर्य को भी मलिन, मलिन देख लीजिए, मलिन है ना, मलिन यानी किसको? चंद्रमा को, शशि है ना, शशि यानी सूर्य को भी है ना, मलिन और शीतल, शीतल यानी कि तेज रहित, शीतल यानी कि तेज रहित, कौन? रवि यानी कि सूर्य है ना, सूर्य, सूर्य कितना तेज होता है लेकिन फिर भी तेज रहित बताया गया है। अतः यहाँ पर व्यतिरेक अलंकार है। यहाँ पर क्या कर रहे हैं अपन? उपमेय के समक्ष उपमान को भी कम बता रहे हैं और उपमेय को बड़ा चढ़ाकर बता रहे हैं, तो यहाँ पर व्यतिरेक अलंकार हो जाएगा। I hope कि आपको अलंकार जो है अच्छे समझ में आया होगा। जय हिंद, जय भारत।